हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे error and mistake in chaining. <clears throat> तो एक्चुअली जब चेनिंग चेनिंग हम लोग करते हैं तो उसमें कुछ गलतियाँ होती हैं जिसे हम लोग समटाइम error बोलते हैं और कभी-कभी Mistakes भी बोलते हैं। तो error किसे बोला जाता है और मिस्टेक किसे बोला जाता है, तो सुनने में काफ़ी कंफ्यूजिंग है, दोनों एक जैसा लगता है error and mistake, but है अलग-अलग चीज़ें। Error जो होती है, अगर आपका इंस्ट्रूमेंट that means कि चेन जो है अगर उसमें ही अगर कुछ गड़बड़ है, जैसे कि बहुत ज़्यादा टेम्परेचर होने के कारण जो चेन जो बना होता है माइल्ड स्टील का, वो क्या करता है, एक्सपेंड हो जाता है। या फिर और भी रीज़न है, जैसे कि बहुत पुराना होने के बाद भी चेन क्या होता है उसमें बियर एंड टीयर आ जाते हैं और उसके कारण भी क्या होता है, जो हम लोग चेनिंग परफॉर्म करते हैं और उसका रिजल्ट सही नहीं आता है, तो उसको हम लोग बोलते हैं error. मतलब कि चेन के कारण अगर आपका रीडिंग सही नहीं आ रहा है, वैल्यू सही नहीं आ रहा है, तो उसको हम लोग बोलते हैं error. बट अगर आपका चेन सही है, कोई उसमें कोई इंस्ट्रूमेंट में कोई गलतियाँ नहीं है, कोई हर चीज़ वो परफेक्ट है, तो आप जो पर्सन है, जो सर्वेयर है या लीडर है या फॉलोअर है, वो जो है अगर सही से चेन को हैंडल नहीं करता है, सही से ड्रैग नहीं करता है, सही से होल्ड नहीं करता है, ये उसमें पर्सन के कारण जो गलतियाँ होती हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, मिस्टेक बोलते हैं। तो है काफ़ी सिमिलर चीज़ें, error and mistake काफ़ी कंफ्यूजिंग होता है, तो यहाँ पे हम लोग अच्छे से समझ सकते हैं कि error क्या है। इंस्ट्रूमेंट के कारण अगर रीडिंग में कुछ गड़बड़ आ रहा है तो उसको हम लोग error बोलते हैं, और पर्सन के कारण, खुद के कारण, आपके आ, आ, आपके गलतियों के कारण अगर रीडिंग कुछ गड़बड़ आ रही है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, मिस्टेक बोलते हैं। तो यहाँ पे आप लैंग्वेज से भी देख सकते हैं, error in chaining may be caused due to variation in temperature and pull defect in the instrument. तो टेम्परेचर के कारण भी हो सकता है, बहुत ज़्यादा खिंचाव के कारण भी हो सकता है, और इंस्ट्रूमेंट में पहले से ही अगर प्रॉब्लम है तो भी क्या होगा, उसे हम लोग क्या बोलेंगे, error बोलेंगे। They may be either of compensating error and cumulative error. तो error जो होता है वो दो तरीके का होता है, एक होता है compensating error और एक होता है cumulative error. तो किसे हम लोग compensating error बोलते हैं और किसे हम लोग cumulative error बोलते हैं, वो हम लोग देखते हैं, समझते हैं। पहले मीनिंग समझते हैं compensating एंड cumulative का। Compensating मीन्स होता है कि कंपनसेट हो जाना, मतलब कि जैसे कि आप जस्ट एग्जांपल लीजिए कि आप किसी पर्सन से कुछ उधार लिए थे और किसी को आप पैसा लिए हैं और किसी से पैसा आपको किसी को पैसा दिए हैं, तो नेट जो होगा वो क्या होगा, जीरो हो जाएगा। लेकिन ऐसा हो कि आप सभी को पैसा देते जा रहे हैं, देते जा रहे हैं, या सभी से पैसा लेते जा रहे हैं, तो ये क्या हो जाएगा, एक ही साइड होगा और क्युमुलेटिव हो जाएगा। मतलब आप कर्ज ले रहे हैं तो कर्ज लिए जा रहे हैं, लिए जा रहे हैं, वो क्या है, क्युमुलेटिव है कि आप कर्ज में ही चले गए। तो कोई भी चीज़ पॉजिटिव चीज़ केवल हो रही है या केवल नेगेटिव चीज़ हो रही है तो वो क्या कहलाती है, क्युमुलेटिव का हो जाएगा। और compensating मीन्स positive negative साथ में चलता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कंपनसेटिंग बोलते हैं। तो सिमिलरली यहाँ पे जो कंपनसेटिंग है क्युमुलेटिव का मतलब क्या है कि सपोज कीजिए आप चेन जो चेन यूज़ कर रहे हैं और उस चेन में ऐसा error है कि आप कहीं पे आप चेन से ज़्यादा मेजर करते रहे, कहीं पे चेन से कम मेजर कर रहे हैं, तो कहीं पे आपका error जो है पॉजिटिव आ रहा है, कहीं पे नेगेटिव आ रहा है। तो पॉजिटिव नेगेटिव आने के कारण वो क्या हो रहा है, वो धीरे धीरे रिड्यूस भी हो जा रहा है, मतलब कैंसिल भी हो जा रहा है कुछ पार्ट। बट अगर मान लीजिए कि जो आप मिस्टेक कर रहे हैं, यानी कि error जो आ रहा है वो नेगेटिव होता जा रहा है, तो ये नेगेटिव नेगेटिव ऐड होता जाएगा, या केवल पॉजिटिव पॉजिटिव है तो भी क्या हो जाएगा, एड अप होता जाएगा। तो compensating error में क्या होता है कि जो error आता है वो कभी पॉजिटिव कभी नेगेटिव आता है, जिसके कारण वो क्या आता है कि कंपनसेट हो जाता है, उतना इफेक्ट नहीं करता है survey work पे। लेकिन अगर एक ही टाइप का error आ रहा है, जैसे कि negative error आ रहा है या केवल positive error आ रहा है, तो वो error जो है एडिटिव error होता है और वो जुटते चला जाता है और लास्ट में सर्वे सर्वे जो वर्क है उस पर इफेक्ट करता है और उसको हम लोग नेग्लेक्ट करके नहीं चलते। लेकिन compensating error जो होता है वो माइनर error होता है, लेकिन Cumulative error हमारे लिए काफ़ी सोचने लायक होता है, उसको हम लोग को क्या करना होता है, एलिमिनेट करना पड़ेगा, नहीं तो वो survey work को क्या करेगा, इफेक्ट कर सकता है। तो यहाँ पे वर्ड्स में देखते हैं compensating error क्या है। Error which may occur in both direction, तो वो error जो दोनों डायरेक्शन में होता है, both positive and negative, positive में भी हो नेगेटिव में भी हो, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, compensating error. Which finally tends to compensate are known as compensating. Finally tends to compensate का मतलब है कि फाइनली क्या होता है ना कि वो कैंसिल आउट हो जाता है। अगर positive error हुआ, आगे चल के नेगेटिव हुआ, फिर पॉजिटिव हुआ, फिर नेगेटिव हुआ, तो इस तरीके से वो एक खुद ब खुद क्या हो रहा है, कैंसिल आउट होते जा रहा है और वो error जो होता है ज़्यादा इफेक्ट नहीं करता है survey work को। The error do not affect the survey work seriously, वो ज़्यादा सीरियसली नहीं करता क्योंकि वो धीरे धीरे खुद ब खुद क्या हो रहा है, कैंसिल आउट होते जा रहा है। They are proportional to root L, और compensating error जो होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है रूट एल का। रूट एल जो होता है, एल यहाँ पे है लेंथ ऑफ द लाइन, जो लाइन आप मेजर किए, सपोज 200 मीटर अगर मेजर किए हैं तो एल क्या हो जाएगा, 200 मीटर हो जाएगा। तो compensating error is directly proportional to root L, ठीक है। जबकि Cumulative error होता है वो होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एल। तो एल का मतलब यहाँ पे आप समझ सकते हैं पूरा का पूरा है, जबकि रूट कर देंगे तो ये ऑटोमेटिकली छोटा है। तो obviously compensating error is directly proportional to root L, जबकि Cumulative error जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एल होता है। और ये चीज़ जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो कि आपको वाइवा में, एक्सटर्नल में और इवन कंपटीशन एग्जाम में भी पूछा जाता है कि आपको पूछ सकता है कि compensating error या Cumulative error दोनों में ज़्यादा इफेक्ट कौन करता है। तो आप देख सकते हैं ये किसके प्रोपोर्शनल है, directly proportional to capital L है, और ये क्या है, directly proportional to root L है। तो ऑब्वियसली जो सीरियस इफेक्ट करेगा वो कौन करेगा, Cumulative error करेगा, ठीक है, तो याद रखेंगे। तो सिमिलर यहाँ से समझ सकते हैं Cumulative error क्या होता है। The error which may occur in same direction, that is चाहे तो वो पॉजिटिव डायरेक्शन में हो या फिर केवल पॉजिटिव नेगेटिव डायरेक्शन में, which finally tends to accumulate are said to be the cumulative error. Accumulate मतलब कि वो क्या हो जाएगा, एडिटिव, एड अप होते चला जाएगा, एड अप होते चला जाएगा और वो हमारे वर्क को क्या करेगा, seriously affect the accuracy of the work. जो वर्क है उसको क्या करेगा, सीरियस इफेक्ट करेगा और उसको आप नेग्लेक्ट करके नहीं चल सकते हैं। They are proportional to the length of L.
तो ये क्या है, प्रोपोर्शनल क्या होगा, एल के प्रोपोर्शनल होगा। मतलब कि अगर हम बोले कि compensating error जो है वो directly proportional to root L है, तो ये जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या होगा, एल होगा। तो ये आप याद रखेंगे, ठीक है। The error may be positive और नेगेटिव। Error क्या हो सकता है, पॉजिटिव और नेगेटिव का मतलब क्या होता है वो हम लोग समझते हैं। Positive error when the measurement length is more than the actual length, जो हम मेजर किए हैं वो एक्चुअल लेंथ से ज़्यादा है तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, error said to be positive. When the chain is too short, तो चेन जब हम बोला जाता है, अगर आप समझे इसको, तो जब बोला जाता है कि chain is too short that means कि जो error होगा वो पॉजिटिव होगा। negative error क्या होता है, when the measure length is less than the actual length, जो एक्चुअल लेंथ है उससे आप कम मेजर कर रहे हैं, जो एक्चुअल लेंथ था उससे आप कम मेजर कर रहे हैं, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, negative error, ठीक है। तो वो क्या कहलाएगा, negative error. When the chain is too long the error is said to be the negative, ठीक है। सो यहाँ से हम लोग देखते हैं मिस्टेक क्या होता है। मिस्टेक क्या है, error occurring due to the carelessness of the chainman are called mistake. और चेनमैन यानी कि सर्वेयर के गलती के कारण, मिस्टेक के कारण, गलतियों के कारण जो रीडिंग में अगर कुछ गड़बड़ आ रहा है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Mistakes बोलते हैं, ठीक है। तो ये होपफुली आपको समझ में आया होगा error and mistake. Okay, thank you.